जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Thank you so much for watching my videos. आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपके पास ये अच्छी अच्छी वीडियोस आती रहें। रिसर्च मेथडोलॉजी का जो हमने सब्जेक्ट शुरू किया हुआ है, ये बेसिकली उसी की वीडियो है। आज जो हमने पढ़ना है वो क्या पढ़ना है कि रिसर्च प्रोसेस क्या होता है। मैं इसको आपके सामने एक्सप्लेन करता जाऊंगा कि रिसर्च प्रोसेस है क्या, ताकि आपके लिए चीज़ें आसान हो जाएं। रिसर्च प्रोसेस में जो सबसे पहली चीज़ आती है वो है प्रॉब्लम फार्मूलेशन। रिसर्च बेसिकली की क्यों जाती है? रिसर्च इसलिए की जाती है कि कोई प्रॉब्लम पैदा होती है या कोई प्रॉब्लम अकर होती है और उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए फिर रिसर्च प्रोसेस <clears throat> या रिसर्च को अंडर लाइट किया जाता है, रिसर्च को कंडक्ट किया जाता है so that you can solve that problem. So जो पहला स्टेप रिसर्च प्रोसेस में आता है वो बेसिकली है प्रॉब्लम फार्मूलेशन। ठीक है, फर्स्ट स्टेप। अब कोई प्रॉब्लम जब पैदा होगी तभी रिसर्च की जाएगी। फॉर एग्जाम्पल मैं इस चीज़ को एक प्रॉब्लम कह लेता हूं कि पाकिस्तान में इन्फ्लेशन बहुत हाई है, इस वजह से लोगों की परचेजिंग पावर कम हो गई है। ये एक प्रॉब्लम है ना। या ये भी प्रॉब्लम है कि जॉब सेटिस्फैक्शन जो है, आपकी जो अमाउंट ऑफ पे है, जितनी पे है उतनी ही जॉब सेटिस्फैक्शन है। If you are getting higher salary so higher job satisfaction, और if you are getting low salary so you are having lower level of job satisfaction. तो कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है जिसको चेक करने के लिए रिसर्च प्रोसेस शुरू किया जाता है। ये सारे स्टेप्स डिटेल के साथ आगे आएंगे, लेकिन अभी इस वीडियो में मैं आपको इनकी जस्ट शॉर्ट शॉर्ट एक्सप्लेन करूंगा कि ये होता क्या है। सो, पहले तो आगे प्रॉब्लम फार्मूलेशन। फॉर एग्जांपल हम इन्फ्लेशन कह लेते हैं कि पाकिस्तान में inflation is high, this is a problem. ठीक है, जब एक प्रॉब्लम आ गई सामने तो फिर development of an approach to the problem, फिर एक अप्रोच के प्रॉब्लम के साथ क्या करना है, उसको इन्वेस्टिगेट कैसे करना है। ठीक है, इसके लिए मुख्तलिफ रिसर्च के डिजाइन्स को या मुख्तलिफ रिसर्च की टाइप्स को देखा जाता है कि पाकिस्तान में लेट सपोज इन्फ्लेशन प्रॉब्लम है, सो हमें एक ऐसी अप्रोच, एक ऐसा तरीक़ेकार वज़ा करना पड़ेगा कि जो कि उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने में हमारी मदद कर सके। इसी को बेसिकली कहते हैं कि development of an approach to the problem, कि आप कौन सी अप्रोच इस्तेमाल करेंगे कि प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके। ये दूसरा हिस्सा है। तीसरा आ जाता है रिसर्च डिजाइन। इसमें यह देखा जाता है कि कौन सा रिसर्च डिजाइन होगा कि हमने प्रॉब्लम को अब सॉल्व करना है तो रिसर्च डिजाइन क्या होगा, आया क्वालिटेटिव रिसर्च डिजाइन होगा या क्वांटिटेटिव रिसर्च डिजाइन होगा। जैसे क्वालिटेटिव रिसर्च डिजाइन का आपको बताया था कि जिसमें हम figures, fact and figure, numerical figures को नहीं ले रहे होते, जिसमें हम लोगों की फीलिंग्स देख रहे होते हैं, उनके जज्बात देख रहे होते हैं, उनकी इमोशंस देख रहे होते हैं।
जबकि क्वांटिटेटिव रिसर्च कौन सी है जिसमें नंबर्स आते हैं कि जी मेरी सैलरी फिफ्टी थाउजेंड है या inflation rate two point five three point five है पाकिस्तान में, क्या इन्फ्लेशन रेट है, अगर वो नंबर्स की शक्ल में आएगा तो वो क्वांटिटेटिव रिसर्च होगा। सो रिसर्च डिजाइन में इस चीज को वी हैव टू डिसाइड कि हमने कौन सी रिसर्च को क्वालिटेटिव है, क्वांटिटेटिव है, एक्सप्लोरेटरी है, ठीक है, जो प्रिडिक्टिव रिसर्च है, कौन सी रिसर्च की टाइप को लेके चलना है ताकि प्रॉब्लम को एड्रेस किया जा सके। इसमें फोर्थ स्टेप कौन सा आ रहा है, वो आ रहा है selection of data collection technique. अब अगर इन्फ्लेशन की बात पाकिस्तान में हो कि पाकिस्तान में इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा है, तो हम कौन सा तरीके का लेंगे कि किस तरह से डाटा कलेक्ट करेंगे, आया कि जनरल पब्लिक के पास जाएंगे या पाकिस्तान की लिस्टेड कंपनीज के पास जाएंगे या जो एम्प्लॉयज हैं बैंकों में काम कर रहे हैं उनके पास जाएंगे, ताकि देखा जाए कि इन्फ्लेशन के बारे में जो डाटा इकट्ठा करना है वो किन से इकट्ठा करना है। ठीक है, डाटा और क्या क्या डाटा, किस किस चीज के बारे में डाटा इकट्ठा करना है, सिर्फ इन्फ्लेशन के बारे में इकट्ठा करना है या परचेजिंग पैटर्न के बारे में भी डाटा लेना है या और फैक्टर्स भी जो इन्फ्लेशन काज करते हैं उनके बारे में डाटा लेना है। सो मुख्तलिफ तरीके जो है ना, जिन जिन तरीकों से हमने डाटा कलेक्ट करना है और वो डाटा कलेक्ट किस लिए करना है, ताकि जो ऊपर हमने प्रॉब्लम आइडेंटिफाई की हुई थी उसके बारे में हमें इंफॉर्मेशन मिल सके, उसके बारे में हम काम कर सकें। सो डेटा कलेक्शन टेक्निक को देखना भी बड़ा अहम है। इसके बाद पांचवा स्टेप आता है सैम्पलिंग टेक्निक। सैम्पलिंग टेक्निक से मुराद क्या है कि जो डाटा इकट्ठा करना है वो किन लोगों से इकट्ठा करना है, वो लोग कौन हो गए जिनसे डाटा इकट्ठा करना है। जैसे मैंने आपको अभी पहले कहा कि क्या बैंकर्स के साथ हमने डाटा उनसे इकट्ठा करना है, किस बारे में, इन्फ्लेशन के बारे में, या गवर्नमेंट की एजेंसीज के पास जाना है उनसे डाटा लेना है, या स्टूडेंट से डाटा लेना है, या जॉब होल्डर से लेना है, किन से डाटा लेना है बेसिकली। तो ये जिनसे डाटा लेना है वो सैम्पलिंग टेक्निक हो जाएगी। सैंपल से मुराद क्या है, एक छोटा सा हिस्सा डेट जहां से आपने डाटा कलेक्ट करना है और फिर उस डाटे के रिजल्ट को पूरी पॉपुलेशन के ऊपर रेप्लिकेट कर देना होता है। सो सैम्पलिंग टेक्निक कौन सी है और सैम्पलिंग करनी कैसे है, सिंपल रैंडम सैम्पलिंग करनी है, कन्वीनियंस सैम्पलिंग करनी है, कोटा सैम्पलिंग करनी है, कौन सी सैम्पलिंग करनी है, ये बेसिक आगे जब डिटेल में आएगी तो ये चीजें तब आपको पढ़ाई जाएंगी। अभी मैं जस्ट इनको एक्सप्लेन कर रहा हूं। जब सैम्पलिंग टेक्निक के बारे में भी डिसाइड हो गया तो उसके बाद अगला काम क्या आ जाता है, फील्ड वर्क और डाटा कलेक्शन। एक्चुअली आप फील्ड में जाएं और जिन लोगों को हमने एज अ सैंपल सेलेक्ट कर लिया, चाहे वो गवर्नमेंट की एजेंसीज हैं, चाहे वो बैंक के लोग हैं, चाहे वो टीचर्स कम्युनिटी है, चाहे वो कोई और लोग हैं, तो उनसे हम फील्ड में जाएंगे और डाटा कलेक्ट करेंगे। ठीक है, तो उनसे डाटा कलेक्ट डाटा कलेक्ट करने से मुराद ये है कि उनसे पूछा जाएगा या उनसे कोई सर्वे करेंगे, क्वेश्चनियर के थ्रू पूछेंगे कि इन्फ्लेशन के बारे में आपकी क्या राय है, कि क्या इन्फ्लेशन बढ़ने से परचेजिंग पावर कम हो रही है इन्फ्लेशन, या ऐसा नहीं है। ये क्वेश्चंस वगैरह पूछे जाते हैं। ठीक है, उसके बाद एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन, जब हमें सारे रिस्पांस मिल जाएंगे तो हम उस डाटे को एनालाइज करेंगे, मुख्तलिफ सॉफ्टवेयर के ऊपर एनालाइज करेंगे, जैसे एस पी एस एस है, एमॉस है, इन सॉफ्टवेयर के ऊपर उस डाटा को एनालाइज किया जाएगा ताकि उस डाटा से मीनिंगफुल रिजल्ट इकट्ठे किए जा सकें। एनालिसिस क्यों किया जाता है? एनालिसिस इसलिए किया जाता है कि उस डाटा से हम मुख्तलिफ ट्रेंड्स को निकाल सकें या मीनिंगफुल, अ, ट्रेंड लेके आ सकें, मीनिंगफुल वे में डाटा को एक्सप्लेन कर सकें। लास्ट स्टेप क्या है? Report preparation and presentation. जब हम डाटा इकट्ठा कर लेंगे तो हम क्या करेंगे, उस डाटे से रिपोर्ट बनाएंगे। उस रिपोर्ट को क्यों बनाना है? ताकि उस रिपोर्ट को प्रेजेंट किया जा सके बाकी लोगों के लिए, उससे गवर्नमेंट भी फायदा उठाए, उससे स्टूडेंट्स भी फायदा उठाएं, उनको भी इन्फ्लेशन के बारे में पता चले, या और भी जो स्टेक होल्डर्स हैं वो उससे फायदा उठा सकें। आखिरी स्टेप में हम रिपोर्ट, अ, प्रेपरेशन करते हैं पूरी अपनी रिसर्च की, और उस रिपोर्ट को प्रेजेंट कर दिया जाता है। ठीक है, अ, यहाँ पे मैं इस लेक्चर को रोक लेता हूँ। आप लोगों से वंस अगेन मेरी वही रिक्वेस्ट है कि जो मेरे चैनल के ऊपर नए लोग भी आ रहे हैं, अ, सब्सक्राइब किया करें मेरे चैनल को, इसको उन लोगों के साथ शेयर करें जो कि स्टूडेंट्स हैं या जो वैसे रिसर्च मेथडोलॉजी में इंटरेस्ट रखते हैं, और आम लोग भी जो कि अपना नॉलेज इंक्रीज करना चाहते हैं, उनके लिए भी ये चैनल बनाया गया है। आप लोगों से रिक्वेस्ट की जाती है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा बाकी लोगों के साथ शेयर करें। Thank you so much.